Navratra के नौ दिन व्रत रखना सिर्फ भक्ति का विषय नहीं है, बल्कि यह आपकी सेहत पर भी सीधा असर डालता है। जी हाँ, नवरात्रि में आपकी जीवन शैली और खान पान में लगातार नौ दिनों तक जो अंतर आता है वह आपकी सेहत को प्रभावित करता है। नवरात्रि में उपवास रखना आपकी सेहत के लिए फायदेमंद है। चलिए जानते हैं नवरात्रि उपवास के आठ फायदे। नंबर एक, नवरात्रि में व्रत रखने पर ऐसे लोग भी जल्दी उठते हैं जिन्हें रोजाना देर तक सोने की आदत होती है। लगातार नौ दिन तक ऐसा करने पर इसका असर आपके शरीर, ऊर्जा और मानसिक सेहत पर सकारात्मक रूप से पड़ता है। नंबर दो, व्रत के साथ पूजा पाठ की जाती है जो मानसिक शांति और तनाव कम करने में मददगार होता है। इससे आपका मानसिक स्तर सुधरता है, साथ ही आप प्रसन्न रहते हैं। नंबर तीन, खाने पीने में परहेज करने का असर भी आपकी शारीरिक और मानसिक सेहत पर पड़ता है। इन दिनों आप नमक और अन्य कैलोरी फूड नहीं खाते और फल, दूध एवं जूस का सेवन ज़्यादा करते हैं, जिससे आपका वजन नियंत्रित होता है। नंबर चार, फलाहार और तरल पदार्थों का सेवन पाचन तंत्र को बेहतर बनाता है, जिससे आपको कब्ज, गैस और अपच जैसी समस्याओं से राहत मिलती है। नंबर पाँच, व्रत में आप शराब, सिगरेट एवं अन्य धूम्रपान संबंधी चीजों का सेवन नहीं करते, जिससे आपकी बिगड़ती सेहत पर कंट्रोल होता है और नुकसान से भी बचे रहते हैं। नंबर छह, व्रत रखने से शरीर के अंदर से कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है, जिससे आपकी बॉडी के साथ ही दिल और बाकी अंगों की फिटनेस बढ़ती है। नंबर सात, इन दिनों में तापमान अधिक होता है और प्यास भी ज्यादा लगती है। ऐसे में जब आप भरपूर पानी और तरल पदार्थों का सेवन करते हैं तो डिहाइड्रेशन नहीं होता और आप ज़्यादा फ्रेश रहते हैं। नंबर आठ, इन दिनों आप आध्यात्मिक होते हैं। अध्यात्म का आपकी मानसिक और आत्मिक सेहत से वृद्धि होती है और आपको अतिरिक्त ऊर्जा का एहसास होता है।